केन सरकार की तरफ से बहुत समय पहले कांग्रेस के शासिन में एक योजना चलाए गई मिड्डे मील की योजना और मिड्डे मील की योजना के पीछे उद्देश्य तो बड़ा पवित्र था लेकिन सरकारी अधिकारियों और करमचारियों ने और सरकार में बैठे हुए लोगों ने जिस तरह से इस योजना का भटा बिठाया है वो सब के सामने है मिड्डे मील इसलिए था कि गरीब समाज के जो लोग हैं जो अपने बच्चों को पढ़ा नहीं पाते क्योंकि रोजगार नहीं है उन्हें रोटी नहीं दे पाते तो पढ़ाना तो बहुत दूर की बात है इसलिए ये व्यवस्टा बाये गई थी कि बच्चे अगर स्कूल में आइगे तो वहीं पर उन गरीब बच्चों के लिए मिड्डे मील की व्यवस्ता की जाये यानि दोपहर के भोजन की वैवस्ता की जाए और भोजन अगर है तो एक इंसान के नाते जो भोजन होना चाहिए और जिसकी वैवस्ता सरकार करे तो ठीप ठाक भोजन होना चाहिए लेकिन आज की तारिक में आप देख रहे हैं कि उसे ढंक से जानवर नहीं खाते, इंसान की तो बात दूसरी है। या यह सिर्फ इसलिए है कि जो गरीब समाज के लोग है, शोशित पीडि समाज के जो लोग है, उनके जो बच्चे हैं, उनको सिर्फ वही तक रखने के लिए, कि इनको इससे जादा देना नहीं है। और उनकी इस्तिती सुधारने की बजाए उनको भिकारी बनाने के लिए ये सब किया गया है सरकार क्या इसलिए कर रही है तो जो योजना बहुत अच्छी तरह से चलाई गेती जिसका उद्देश बड़ा अच्छा था कि इसके बहाने बच्छे आएंगे उनको पढ़ाय जाएगा और उनके भोजन की भी व्यवस्ता की जाएगी आज की तारीक में उस योजना का भटा खुद सरकार नहीं बठा दिया और बहुत बड़ा बहुत ही घटिया खाना बच्छों को दिया जाता है नहीं खाने की कोई व्यवस्ता धंग से की जाती है नहीं कोई उसकी सुपरविजन उसका धंग से किया जाता है और इसके साथ साथ एक और चीज बड़ी दुखद है जिसे मैं यहीं पर कहना चाहूँगा मिड़े मिल से जड़ी हुई जो उस मिड़े मिल को बनाने वाली महिलाएं है उनके जो उन्हें मान दे दिया जाता है जो उन्हें वेतन दिया जाता है या जो उन्हें महंताना दिया जाता है वो भीक से भी बत्तर है केवल एक हजार रुपे पर मंत मिड़े मेल बनाने वाली महिलाओं को दिया जाता है जरह सोचेंगे कि चार घंटे कम से कम उस खाने को बनाने में और उसके बर्तनों को धोने वगएर आज ते अधी सारे काम में लगते हैं तो उस एक हजार रुपे महिने में क्या होता है आज के समय में मैंने बार-बार कहा है फिर इस बात को कहता हूँ कि जहां प्याज पचास रुपे से किलो कम नहीं है ज़र कमाटर पचास रुपे से 80 रुपे किलो तक बिग गया आलुबी दो-1.5 साल पहले पचास रुपे किलो तक बिग गया उन हालात में 1000 रुपे महिना आज भी भिकारी को भी अगर आप देँ 1000 रुपे महिने से कितना हो गया मातर 300 रुपे परड़े के हिसाब से हो गया मतरब सिर्फ 30 रुपे आप दे रहे हैं से गम ताकि वो सही तरीके से वो काम कर सके जहां भी जिसकी मेहनत का उसे सही मेहनताना नहीं मिलेगा वहीं गड़बड़ी होगी और फिर गड़बड़ी उपर से लेके नीचे तक लगातार चलती रहती है और योजना जो भले के लिए बनाई जाती है वो योजना में तो ये मिड़े मिल की योजना जो है वो गरीब समाज के बच्चों को भिकारी बनाने की उनके स्वाभी मान को खत्म करने की योजना बन गई है तो इस योजना पर अगर ध्यान नहीं दिया गया तो जो आज की तारीक में भिशाब बने हुई है कल और भी बत्तर हालत इसक उनकी भी वेतन किया जाए ताकि अच्छा खाना बन सके सही काम हो सके और सही भोजन बच्चों को मिल सके